अगर आप सीनियर सिटीजन हैं और इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आशीष जी से डिस्कस करेंगे कि ऐसी 11 इन्वेस्टमेंट स्कीम, न्यू स्कीम्स या फिर ओल्ड स्कीम्स, उनके बारे में डिस्कस करेंगे और 2024 में आपको मैक्सिमम बेनिफिट किस स्कीम में मिलेगा आशीष जी से डिस्कस करेंगे। तो आशीष जी, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि स्कीम के ऊपर बाद में आते हैं, सबसे पहले तो हम आप मुझे ये बताएं कि अगर मैं ये जैसे Term Insurance की बात करें या फिर Mutual Fund की बात करें, क्योंकि सीनियर सिटीज़न हैं, 60 प्लस हैं, तो क्या उनको Term Insurance और Mutual Fund के अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए?
हाँ विनय जी, एक चीज कहना चाहूंगा यहाँ पे मैं कि वीडियो के अंत तक बने रहें, क्योंकि आज जो स्कीम्स की डिस्कशन कर रहे हैं वहां पर नए इंटरेस्ट रेट भी आ चुके हैं, तो इंटरेस्ट रेट का भी आपको पता लगेगा कि किस स्कीम में क्या इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, आपके लिए कौन सा बेनिफिशियल रहेगा। अब आपके क्वेश्चन पे आते हैं, Term Insurance की आपने बात करी है। देखो, Term Insurance मुझे लगता है कि सीनियर सिटीजन को नहीं चूज करना चाहिए। इंश्योरेंस तो सीनियर सिटीजन के लिए होना ही नहीं चाहिए। अगर इंश्योरेंस वर्ड उनके दिमाग में आता है तो सिर्फ और सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना है, वो है मेडिकल इंश्योरेंस। इसके अलावा कोई टर्म प्लान हो या कोई गारंटीड रिटर्न प्लान हो जिसमें इंश्योरेंस भी आपको दिया जा रहा है, तो उनसे आप दूरी बनाए रखेंगे। और Mutual Fund की अगर हम बात करें, अगर आप रिस्क जानते हैं Mutual Fund का और आप अभी अगले 7 से 10 साल के लिए इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो बिल्कुल Mutual Fund ले सकते हैं, पर किस कैटेगरी में लेना चाहिए, कौन सा Mutual Fund लेना चाहिए, उसके बारे में डिस्कस लास्ट में करेंगे, पर उससे पहले 11 सिक्योर स्कीम्स की बात करेंगे। इसके अलावा 3 चीजों का आपको ध्यान रखना है विनय जी, अगर आप इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं सीनियर सिटीजन, तो ये 3 चीज करने के बाद ही आप इन्वेस्टमेंट की सोचेंगे। पहली चीज क्या है, इमरजेंसी फंड। कभी भी आपको पैसे की जरूरत पड़ सकती है, तो जो भी आपका एक्सपेंस है Monthly का, तो सीनियर सिटीजन के लिए यहाँ पर हम एक्सपेंस की बात कर रहे हैं, जो भी आपका खर्चा है महीने का उसको 12 से गुना कर लें। एक साल का आपका खर्चा इमरजेंसी फंड में होना चाहिए, जिसके लिए आप 1 या 2 दिन में वो पैसा ले पाए। जैसे के लिए इमरजेंसी फंड को आप FD में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वहां पर अच्छा इंटरेस्ट रेट भी लें और आपको पैसा भी जल्दी मिल जाएगा। तो लॉक इन वाली सिचुएशन में इस 12 महीने का जो आपका Monthly एक्सपेंस है वो पैसा आप लॉक इन वाले सिचुएशन में नहीं डालेंगे। दूसरा, मेडिकल इंश्योरेंस आपका होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मेडिकल के जिस तरह से कॉस्ट बढ़ रही है तो मेडिकल इंश्योरेंस आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और तीसरी चीज, अगर आपको रेगुलर इनकम चाहिए तो रेगुलर इनकम वाले प्लान में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहिए। या अगर आपको कंपाउंडिंग बेनिफिट चाहिए, आपका पैसा बढ़ता रहे, तो उसकी भी आज हम डिस्कस करेंगे और सिक्योर इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे। अब एक चीज का और ध्यान रखना है, Post office की FD और RD से आपको दूरी बनानी है, क्योंकि वहां पर काफी कम इंटरेस्ट रेट मिल रहे हैं। इसके कंपैरिजन में बाकी जो स्कीम है गवर्नमेंट की उसमें आपको इन्वेस्ट करना है।
तो आशीष जी, अब यहाँ पे बात करते हैं कि काफ़ी जैसे सीनियर सिटीज़न हैं उनको रेगुलर इनकम की ज़रूरत होती है, तो जैसे कई बार M, M I S scheme की बात करें या फिर जैसे ये Monthly आपको रिटर्न देते हैं या फिर आपके अकाउंट में पैसे आ जाते हैं जो कि दिनचर्या के लिए यूज़ होते हैं, तो अगर सीनियर सिटीज़न को रेगुलर, रेगुलर इनकम चाहिए तो कौन सी स्कीम के अंदर इन्वेस्टमेंट करना सबसे ज़्यादा बेहतर होगा?
पहली स्कीम हमारे सारे सीनियर सिटीजन जानते हैं, मैं भी सेम ही स्कीम बोलूंगा, आगे वाली स्कीम थोड़ी डिफरेंट हो सकती है, पर सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, क्या आपको रेगुलर इनकम चाहिए, कंपाउंडिंग बेनिफिट चाहिए, कुछ भी है आपकी रिक्वायरमेंट, तो 30 लाख तक का पैसा आपका सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में डला होना चाहिए, उसके बाद ही बाकी स्कीम्स की तरफ जाएंगे। तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम आपकी पहला चुनाव होगा। Post office, बैंक्स कहीं पर भी इसको ओपन करा सकते हैं। 8.2% आपका करंट इंटरेस्ट रेट चल रहा है। ध्यान रखें जो इंटरेस्ट आपको मिलता है वो टैक्सेबल होता है, है ना। तो हालांकि गवर्नमेंट को सीनियर सिटीजन की तरफ देखना चाहिए, और मैं तो बार-बार हर वीडियो में बोलता हूं कि इस जो senior citizen at least saving scheme है उसका जो इंटरेस्ट है उसको गवर्नमेंट को टैक्स फ्री करना चाहिए। तो आपको भी ऐसा लगता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। हम बार-बार बोलते हैं कमेंट सेक्शन में लिखो इस बात को, हो सकता है कहीं ना कहीं ये वीडियो गवर्नमेंट तक पहुंचे और इसके बारे में जो आप सारे सीनियर सिटीजन कमेंट करेंगे तो हो सकता है कि सरकार का इस तरफ ध्यान जाए। पर एक चीज अच्छी चीज है कि 80 TTB का बेनिफिट इसके इंटरेस्ट पे भी मिलता है, जो कि है पचास हजार रुपए पर ईयर। पचास हजार रुपए जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा उसका बेनिफिट अगर आप ओल्ड टैक्स स्कीम में आते हैं तो 80 TTB का बेनिफिट ले सकते हैं। तो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम पहली स्कीम रहेगी। इसके अलावा अगर आप कंपाउंडिंग बेनिफिट चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हर 3 महीने में आपको इंटरेस्ट पे आउट हो जाता है, तो जो इंटरेस्ट आपको मिलेगा उसको RD में इन्वेस्ट करेंगे। ध्यान रखना है यहाँ पे, अगर आपको Monthly पैसे की जरूरत नहीं है तो आप इसका पैसा जो हर 3 महीने में आता है उसको RD में इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि RD में आपको इससे ज्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। तो इफेक्टिवली आपको 8.2% जिसमें 100% सिक्योरिटी रहेगी आपकी, वो मिलेगा सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में, और बाकी आप RD में डालेंगे। तो क्विकली कंपैरिजन चार्ट से देख लेते हैं। प्राइवेट बैंक में अगर आप RD करवाते हैं, Indus IND bank, RBL bank, DCB bank, वहां पर आपको 8.6% तक इंटरेस्ट रेट मिलता है अगर आप सीनियर सिटीजन हैं। और बाकी बैंकों के भी कंपैरिजन चार्ट के माध्यम से आप देख सकते हैं। और बिल्कुल प्राइवेट बैंक की बात करें, Small Finance Bank की बात करें, वहां पर आपका 5 लाख तक का इंश्योरेंस मिलता है DICGC के तहत, जो आपका पूरा पैसा सिक्योर होगा। क्विकली Small Finance Bank जहां पर हम बोलते हैं कि 5 लाख तक की आप अपनी RD करवा सकते हैं, वहां पर तो आपको 9.1% तक इंटरेस्ट रेट मिलता है। सूर्योदय Small Finance Bank की बात करें, जना Small Finance Bank की बात करें, और गवर्नमेंट बैंक के भी RD के इंटरेस्ट रेट क्विकली आपके सामने स्क्रीन पर हैं। ये दो चीजें हैं विनय जी जो बिल्कुल 100% सिक्योरिटी की तरफ हम लेके जाते हैं, बाकी स्कीम्स का हम फर्दर डिस्कस कर सकते हैं। तो तीसरी स्कीम जो है आपकी, जो कि है GILT fund, यहां पर हम इसको क्यों बोल रहे हैं, यहाँ थोड़ा Mutual Fund की बात हो रही है और डिस्क्लेमर देना चाहूंगा, अगर आप बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, 0% आप रिस्क लेना चाहते हैं तो इस स्कीम से दूर रहेंगे। हालांकि GILT fund में बाकी Mutual Fund के कंपैरिजन में जैसे Mutual Fund है वैसा नहीं है।
यहाँ पर आपका पैसा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट होता है और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में हालांकि डिफॉल्ट के डिफॉल्ट के चांसेस कम होते हैं, तो आप उस मायनों में समझ सकते हैं कि ये लगभग लगभग सिक्योर ही मानी जाती है। और यहाँ पर जो आपको रिटर्न अब मिलेगा, क्योंकि इंटरेस्ट रेट साइकिल आपकी डाउनवर्ड की तरफ जा रही है, नीचे की तरफ जाएंगी, तो रिटर्न थोड़ा ज्यादा हो सकता है। यहाँ पर हम बता नहीं सकते हैं क्योंकि सेबी रेगुलेशन के, के तहत कि कितना रिटर्न आपको मिलेगा, बट हाँ आपको एक अच्छा रिटर्न यहाँ पर देने का दमखम अगले दो से तीन साल में ये GILT Fund रखता है। तो GILT Fund के बारे में अगर आपने नहीं सुना है तो इसके बारे में जरूर देख लें, इसके बारे में पढ़ लें, आ, क्योंकि आज आपको बताने का मकसद है कौन कौन सी स्कीम को आपको ध्यान रखना है। तो SBI Magnum gilt fund direct plan में ही इन्वेस्ट करेंगे अगर आप इस स्कीम की तरफ जाते हैं तो ये मेरे लिए ऑप्शन नंबर थ्री है सीनियर सिटीजन के लिए। और डिस्क्लेमर फिर से देना चाहूंगा, सेबी की भी डायरेक्शन है कि Mutual Fund Investment आपके रिस्क के तहत आते हैं, पर यहाँ पर आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्ट होता है, तो सोच समझ के ही इसमें इन्वेस्ट करें। तो तीसरा ऑप्शन मेरे लिए GILT Fund रहेगा। चौथा ऑप्शन रेगुलर इनकम की आपने बात करी थी, वो रहेगी MIS. हालांकि मैं पर्सनली इससे दूर रहना चाहूंगा, बट ये ऑप्शन आपको बताना जरूरी है। काफी लोग Monthly पैसा लेना चाहते हैं तो उस केस में MIS का चुनाव भी आप कर सकते हैं, जिसमें आपको seven point four percent interest rate मिलता है। सिंगल अकाउंट खुलवाते हैं तो नौ लाख रुपए की लिमिट है, ज्वाइंट अकाउंट खुलवाते हैं तो पंद्रह लाख रुपए की लिमिट है मैक्सिमम जो इसमें इन्वेस्ट करते हैं। और यहाँ पर भी जो आपको इंटरेस्ट मिलता है वो टैक्सेबल होता है, आपकी टोटल इनकम में जुड़ जाता है। तो ये चार स्कीम है विनय जी, जो कि RD के साथ, Monthly इनकम के साथ हमने आपको क्लब करके बताई है विनय जी।
तो आशीष जी, यहाँ पे ये तो बात होगी कि अगर मुझे Monthly या फिर रेगुलर क्वार्टरली मेरे को इनकम चाहिए, अगर फॉर एग्जांपल मुझे सिर्फ कंपाउंडिंग इंटरेस्ट चाहिए कि मुझे मेरा जो भी इंटरेस्ट मिल रहा है वो भी री इन्वेस्ट होता रहे, तो उसके लिए आपकी कौन सी स्कीम रिकमेंड करेंगे कि मैं उसके अंदर मुझे मल्टीप्लाई पैसा चाहिए अगर आफ्टर टेन ईयर या फिर फिफ्टीन ईयर?
पहले हंड्रेड परसेंट सिक्योर स्कीम्स की बात कर लेते हैं विनय जी। जैसे FD है बैंक की, जैसे हमने RD की बात की थी, तो FD में गवर्नमेंट बैंक की FD की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको मैक्सिमम 8.05% इंटरेस्ट रेट मिलता है अगर आप 80 प्लस हैं। और वहीं अगर आप 60 प्लस हैं, 60 टू 80 इयर्स की आपकी एज है, तो उस केस में आपको 7.75% इंटरेस्ट रेट मिलता है गवर्नमेंट बैंक की FD में, जहां पर आप मान सकते हैं आपका पैसा 100% सिक्योर ही होगा। बाकी डिफरेंट बैंक्स के इंटरेस्ट रेट आपको चार्ट में इजीली दिख जाएंगे, पॉज करके आप आराम से देख सकते हैं। Bank of India, PNB bank, bank of Baroda, Indian bank, इनका चुनाव करेंगे तो आपको थोड़ा ज्यादा इंटरेस्ट रेट मिलता है। प्राइवेट बैंक की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी डीसीबी बैंक में आपको 8.6%, आरबीएल और इंडस बैंक में 8.5, 8.25% इंटरेस्ट रेट मिलता है। और एचडीएफसी और आईसीआईसीआई, जिसको एसबीआई, आरबीआई ने भी बोला है कि तीन बैंक एसबीआई, आईसीआईसीआई और एचडीएफसी, ये काफी बड़े बैंक हैं, इनको डूबने नहीं दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको 7.7 और 7.65% तक के इंटरेस्ट रेट आपको मिलते हैं। उसके अलावा Small Finance Bank, जहां पर आप 5 लाख तक की अपनी FD करवा सकते हैं, वहां पर आपको 9.5% तक इंटरेस्ट रेट मिलता है, जो कि रहेगा यूनिटी Small Finance Bank. तो यहाँ पर भी आप इन्वेस्टमेंट की सोच सकते हैं, जहां पर कंपैरिजन चार्ट में आपको सारे दिख जाएंगे। तो क्विकली हमने FD की बात कर ली, अब आप बाकी चीजों की बात करते हैं। तो नेक्स्ट रहेगा गोल्ड। सीनियर सिटीजन को मुझे लगता है कि कुछ पैसा गोल्ड में भी इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि जब भी मार्केट में अनसर्टेनिटी आती है, जब भी इक्विटी मार्केट आपको कंसर्न दिखता है, जियोपॉलिटिकल टेंशन होती है, तो गोल्ड आपको अच्छा रिटर्न देता है और उस केस में आप SGB में ही इन्वेस्ट करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। हाँ, हालांकि आपके टैक्स से रिलेटेड, कोई इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, कोई प्लान से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो बेझिझक आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लगभग 2 से 3 दिन में आपका रिप्लाई आ जाता है। तो सीनियर सिटीजन्स के लिए जो भी दुविधा है वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। तो अब SGB पे वापस आते हैं। हालांकि आप जानते ही होंगे 2.5% का आपको इंटरेस्ट मिलता है, गोल्ड ऊपर जाएगा तो उसका बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा पूरा का पूरा रिटर्न आपका टैक्स फ्री होगा। ध्यान रखना है, लॉक इन आपका 8 साल का है, 5 साल के बाद आपको ऑप्शन दिया जाएगा। तो नेट बैंकिंग के माध्यम से आप इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्विकली कुछ Post office की स्कीम है, जैसे एनएससी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको 7.7% इंटरेस्ट रेट मिलता है, कोई लिमिट नहीं रखी गई है। जब आपका सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में पैसा कंप्लीट हो जाता है 30 लाख का, उसके बाद भी आपको इन्वेस्ट करना है तो आप एनएससी का चुनाव कर सकते हैं। और आप चाहते हैं कि भाई मेरे को तो 100% सिक्योर चाहिए, Post office बिल्कुल 100% सिक्योरिटी देता है, तो पर यहाँ पर आपको 7.7% है। यहाँ पर भी आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो टैक्सेबल ही होगा। इसके बाद किसान विकास पत्रा में काफी लोग जो रूरल एरिया से आते हैं, गांव से आते हैं, वो इसमें इन्वेस्ट करते हैं, तो उनके लिए क्विकली बताना चाहूंगा, लगभग seven point sorry seven point five percent अभी करंट इंटरेस्ट रेट चल रहा है और यहाँ पर आपका पैसा 115 महीनों में डबल होगा। लगभग अगर हम बात करें तो 10 साल के आसपास आपका पैसा डबल होता है। और यहाँ पर भी आपका जो इंटरेस्ट मिलेगा या आपका पैसा डबल होगा, तो जो आपका ब्याज मिलेगा उसको भी आपको इनकम टैक्स में देना पड़ सकता है अगर आपकी टोटल इनकम एक स्लैब से ज्यादा है। और अगर आपके पास कोई ज्यादा इनकम नहीं है तो आपको टैक्स फ्री वैसे ही बन जाता है इस केस में। तो ये कुछ फिक्स या सिक्योर इन्वेस्टमेंट की बात करें विनय जी, तो ये 10 ऑप्शन थे अभी तक के जो मैंने बात करी। तो विनय जी ये आपके सामने थे।
तो आशीष जी, अब जाते जाते बात करते हैं कि ऑल्दो आपने कहा है कि Mutual Fund से थोड़ा सा दूर रहना है, बट अगर फॉर एग्जांपल सीनियर सिटीज़न जो हैं वो Mutual Fund में रिस्क को देखते हुए भी इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो Mutual Fund की अगर मैं बात करूं तो कौन-कौन से Mutual Fund आप रिकमेंड करेंगे जो कि अच्छा रिटर्न दें और सीनियर सिटीज़न के लिए थोड़ा सा बेनिफिट भी हो?
देखो, डिस्क्लेमर सबसे पहले देना चाहूंगा, Mutual Fund Investment जो है वो मार्केट रिस्क से एसोसिएटेड है। इक्विटी मार्केट जो अभी आपके शेयर मार्केट है उससे एसोसिएटेड होती है। तो यहाँ पर आपका फंड जो है वो कम भी हो सकता है, तो ये ध्यान आप रखें। पर अगर आप लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट करते हैं और पास्ट परफॉर्मेंस देखते हैं और आप Mutual Fund का रिस्क जानते हैं, तो उस केस में सीनियर सिटीजन के लिए मैं बोलूंगा कि आप स्मॉल कैप, मिड कैप, इनसे तो दूरी बनाए रखें। कई बार आपको देखने को मिलेगा कि आ, किसी एक फंड ने चालीस परसेंट रिटर्न दिया, तो ज्यादा रिटर्न आपके लिए बेटर होगा ये जरूरी नहीं है। तो आपके लिए राइट Mutual Fund इन्वेस्ट करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सीनियर सिटीजन के लिए लार्ज कैप में इन्वेस्ट करना चाहिए, और आप काफी लंबे समय से इक्विटी मार्केट में इन्वेस्टेड हैं तो maximum to maximum large and mid cap एक कैटेगरी है विनय जी, दोनों को कंबाइन करके उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। बैलेंस फंड का काफी सीनियर सिटीजन चूज करते हैं। तो यहाँ पर मैं लार्ज कैप का एग्जांपल दूं विनय जी, तो डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि ये गलती काफी लोग करते हैं, सीनियर सिटीजन तो काफी कर लेते हैं, वो रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट करते हैं तो मोटा मोटा अगर हम बात करें एक परसेंट के आसपास उनका रिटर्न कम हो जाता है। तो Mutual Fund में एक डायरेक्ट प्लान होता है जिसमें एक्सपेंस रेशो आपके कम हो जाते हैं, तो आप लार्ज कैप फंड के डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा, क्योंकि जनरलाइज वीडियो है तो आप लार्ज कैप तक अपने आप को सीमित रखेंगे। हालांकि रिस्क लेते हैं, जैसे मैंने बात करी लार्ज और मिड कैप की, तो लार्ज कैप के लिए विनय जी दो फंड हैं जो कि क्रिसिल के द्वारा रैंक वन दिए गए हैं। तो क्रिसिल एक काफी बेहतरीन रेटिंग एजेंसी है India की, तो उन्होंने Nippon India large cap fund और ICICI Prudential blue chip fund, ICICI Prudential blue chip fund तो काफी पुराना फंड है, तो इन दोनों में से किसी एक में आप इन्वेस्ट कर सकते हो, दोनों को रैंक वन दिया गया है क्रिसिल के द्वारा। तो ये Mutual Fund की विनय जी एडवाइस रहेगी। अगेन वीडियो खत्म करने से पहले फिर से डिस्क्लेमर, क्योंकि Mutual Fund की बात हो रही है, Mutual Fund में आपका रिस्क रह सकता है। अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो पिछले जो हमने दस आपको सिक्योर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन दिए थे तो वहीं का ही आप चुनाव करेंगे।